हेलो गाइस आज हम बात करेंगे इंडियान डिफेंस एक्सपोर्ट के बड़े में बढ़तमान समय पे इंडिया फाइट जेट टैंग या डिफेंस सिस्टेम और भी काई सारा हतियार और किडिकल कंपोनेंट को इंडिया हर अन्ने दूसरे देश को एक्सपोर्ट करने के में इंडियान एक्सपोर्ट के लिए ओडर आ जाता है तो डेफिनेटली इंडिया का एक्सपोर्ट रातो रात बिलियान डॉलर में बदल जाएगा इंडियान एक्सपोर्ट मार्केट तो इस वीडियो में आप देखेंगे इंडिया का 10 ऐसे सकती साली घातक खुद का बना डिफेंस एक्सपोर्ट मार्केट काफी ज्यादा बढ़ जाएगा रातो रात चलिए गाइस अब देखते हैं इंडिया का खुद का बनाए हुआ दस ऐसी सकती साली हतियार के बारे में और इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बात कहना चाहूंगा अगर आप इस तर जा रहा है इसके इलाबा भूटा नेपल और ओमान जैसे मिलिटरी इस्तमाल कर रहा है और यह राइफेल सकसेसपुल इस्तमाल किया गया था कार्गिल वार नेपली सिबिल वार माविस और नेक्सलाइट कन्फिक्ट में बढ़ताबन समय पे जॉंब और कस्मीर में इस्तमा बारे में जो एक है Excalibur Rifle और दूसरा है Amok Carbine Excalibur Rifle 2017 के मुदाबिक 25,000 यूनिट बना जाए चुका है और इसमें 30,000 राउंड से भी ज्यादा टेस्ट किया गया है इसका रेंज 400 मीटर रेट आपाए 700 राउंड पार मिनिट दूसरी तरफ Amok Carbine कर अगर वजन की बात की ज और 2008 में इसको मिलिटरी में समिल किया गयता है और इंडिया ने भी और कोस्ट गार्ट इस्तमाल करता है बट्तमन समय पे इसका रेंज 300 मीटर और रेट आपाए 700 राउंड पार मिनिट यह दोनों राइफेल बजन में कम होने के साथ कम दम होने से एक्सपोर्ट मार्केट को अच्छी तरके से कैप्चर कर सकता है दूसरी तरफ गाईज नंबर 9 पे है पिना का MBRL रोकेट बट्तमन समय पे इंडिया के दुआरा बनाए जने वाला पिना का रोकेट एक बैटल पूर्फ वेबन है इसका कारण इस रोकेट को सक्सेस्पूली कार्गिल वार में इस्तमा कर रहा है जैसे कि माक 1, माक 1 इंहांस और माक 2 जिसकी रेंज 38 किलोमेटर से लेकर 60 किलोमेटर ताक है और इसका पेलोट करिंग क्यापसिटी गाईज 100 से लेकर 500 के जी ताक है जो एक मिसाइल के बरबर गाईज इसका सबसे खास बात इसका स्पीड 4.7 मैक और एक्यूरेशी यह 7 मीटर पिना का रोकेट अन्ने दूसरे देश के मुकाबले में सस्ता जैसे कि 41 मिलियन पर यूनिट कोस्ट दूसरे देश की रोकेट के तुलना में यह काफी ज़्यादा सक्सेस्पूल और पारफूल है और इस रोकेट का समता एक टैक्टिकल बैलेस्टिक मिसेल के समा एक है OFB Aditya, दूसरा है Mahindra Marksman, बटमान समय पे OFB Aditya South के साथ भरत बनाया है और यह भीकल 2001 सही भरत के मिलिटरी में सामिल है, इंडियन मिलिटरी इस भीकल को 1400 यूनिट से भी जादा यूनिट इस्तमाल कर रहा है, यह भीकल सक्सेस्पूल इस्तमाल किया गया था, नेक्स चल सकता है, इसका डिजल इंजिन होने से ऑपरेशन कोस्ट बहुत ही ज़्यादा काम होगा, Mahindra Marksman कि अगर बात की जाए तो यह 2009 में सामिल हुआ है इंडियन मिलिटरी में और इसका क्रू मेंबर टोटल 6 है, इंडिया के इलाभा चीली भी इस भीकल को इस्तमाल करता है, दूसरी तरफ इस भीकल में remote control weapons station को भी established किया जा सकता है, और इसका सबसे खास effective बात है इसका speed, 120 km per hour रफ्ता से यह दोर सकता है, जो enemy को chase करने के लिए और enemy के उपर हमला करने के लिए बहुत ही एक अच्छा खास weapon साबित हो सकता है, इस भीकल का कीमत अन्ने दूसरे देश क भीकल के तुलना में कम होने से इसका export market में काफी ज्यादा effective साबित हो सकता है इंडिया के लिए, गाइस इसके बास नमबर साथ पर tactical ballistic missile, बटतमान समाई पर इंडिया के पास जो tactical ballistic missile से यह दूसरे देश की long range rocket artillery market को capture कर सकता है, क्यूंकि बटतमान समाई पर भारत के बास जि ballistic missile साबित होगा, जैसे कि देखा जाए तो भारत के पास पाहर सीरी इसका ballistic missile मौजूद है, जो tactical ballistic missile से, इसका range 1500 से 200 km तक और इसका speed mark 3 से भी ज्यादा, और इसका सबसे खास बात यह 35 km मूचाई में उन्ने में capable है, इसका accuracy है 10-10 meter, गाइस इस ballistic missile का आगा टोटल वजन की बात क केजी है, और पेलोट करिंग कापसिटी है 200 kg, गाइस पाहर मिसाइल का range है 1500 km और प्रागाती मिसाइल 170 और प्रनास मिसाइल का 200 km है, गाइस इस missile का price बहुत ही ज्यादा कम होने से, दूसरे देख में long range rocket artillery का export market को काफी आची तरक से capture कर सकता है, भारत अगर इस missile को export market में उत तो इसका result कितना अच्छा होगा, यह जरूर अब comment करके बताना, तो guys इसके बाद नमबर 6 पे cruise missile, बर्तमन समाई पे cruise missile के नाम पर भारत के पास मौजूद है, रासिया और इंडिया का joint venture Brahmos missile जो भारत के पास सबसे ज़्यादा सक्तिसाली cruise missile का जाता है, इसके इलबाद दु सरपेज land attack cruise missile role में भी इस्तमाल किया जा सकता है, guys इसका सबसे खास बात इसका accuracy, इसका accuracy है 1 meter और इसका सबसे पहला international export customer है फिलिपाइन, guys यह missile अब export market में उतर चुका है, और इसका फिलिपीन के बाद बहुत सारा देश इसको evaluate कर रहा है, जो भारत के export market के लिए बहुत ही ज धुरूफ हेलिकाप्टर इंडियन export market में और इंडियन military के लिए काफी successful हेलिकाप्टर साबीत हो रहा है, इसका कारण इसका कम कीमत होने से अन्ने दूसरे देश के हेलिकाप्टर के तुलना में यह इंडिया का export market को काफी ज़्यादा effective कर रहा है, और एक बात कहना चाहूँ है और यह special mission के लिए इस्तमाल किया जाता है, जो इंडियन military बड़्तमन समय पे 90 unit इस्तमाल कर रहा है, और 25 unit order में है, और इस हेलिकाप्टर में 20 mm और 7.2 mm का cannon भी इस्तमाल किया जा सकता है, इसके इलाबा Mr. Class missile, rocket, ATGM missiles, anti ships और torpedo जैसे missile को fire किया जा सकता है, नमबर 4 पे LCH helicopter और यह इंडिया का सबसे पहला compact helicopter और इसके इलाबा दुनिया का सबसे ज़्यादा high service link बारा compact attack helicopter है, यह helicopter specially focus करके बनाया गया है, high mountain area और घने जंगल area को focus करकर, और एक बात कहना चाहूँगा बड़्तमन समय पे यह 8 unit बनाया गया है, और इंडियन army इसका न होना क्यूंकि इसका सिर्फ 15 से लेका 20 million US dollar इसका कीमत है, इसका कम कीमत export market में काफी ज्याज़ा effect डाल सकता है, एक बात कहना चाहूँगा यह helicopter में 20 mm का cannon भी इस्तमाल किया जा सकता है, इसके इलाबा 50 rocket को भी इस helicopter से fire किया सकता है, इसके इलाबा 8 missile class missile और ATGM जैसा 16 missile को fire किया मौझू थे जो उस देश का यारफोर्स एक पॉपरली फाइटाजेट को effort नहीं कर सकता है, इसके बादले में trainer यारफोर्स को operate करता है, तो guys यहाँ पे इंडिया अपना खुद का बनाए हुआ trainer यारफोर्स उस देश को export के लिए push कर सकता है, और यहाँ पे इंडिया का एक smart move होगा, अपने defense sector में भी और export market में भी, guys बटमान समय पे इंडिया अपना खुद का बनेवा HJT-16 किरन नमका trainer यारफोर्स इस्तमाल कर रहा है, जो 180 यूनिट से भी ज्यादा यूनिट है, यह यारफोर्स इंडिया पुर्ण ने साधिसी रूप में अपने देश में विक गा, guys इसके बाद हम बात करेंगे नेवी के तरफ और यहां पे बड़तमान समय पे इंडिया अपने नेवी के लिए 80% equipment खुद बना रहा है, हर एक चीज जो इंडिया नेवी को ज़रूरत है, वो चीज इंडिया खुद बनाता है इस समय पे, जैसे कि साम मेरिन, और यहां पे कहना चाहूँगा, इन सभी जहाज के इलावा, इंडिया और भी काई सारा जहाज बनाता है, जो एक्सपोर्ट के लिए बहुत ज़्यादा खास और एफेक्टिव होने बाला है, जैसे कि हम बात करेंगे, नामबर दो पे लेंडिंग सिस्ट के बड़े में, ब 500 टूप को कैरी कर सकता है, इसके इलावा यह विकल, दो हेलिकाप्टर को कैरी करने में कैपबल है, बड़तमन समाई पे गाईस, ऐसा बहुत सारा देश मौझू थे, जिसको इस टाइप का लैंडिंग सिप्स खरीता है, और यहां पे यह लैंडिंग सिप्स और दूसरे वा पेट्रोल वैसेज और पेट्रोल काप जैसे सिप्स छोटे मोटा सिप्स को बनाता है, और इसके इलावा मिसाइल बोर्ट, फास्ट अटक टाप अपसर पेट्रोल बोर्ट भी बनाता है, और बड़तमन समाई पे इंडिया अपने कोश्ट गाट के लिए हार एक चीज जो को इसके इलावा इंडिया जो खुद करवेट शिप्स बनाता है, यह करवेट शिप्स अगर एक्सपोर्ट करता है, तो छोटे मोटे देश यह करवेट शिप्स खरिदने के लिए बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टेड है, और एक बात कहना चाहूँगा, कीमत में इंडिया का बनाया हुआ करवेट शिप्स अन्ने दूसरे देश की करवेट शिप्स के तूलना में काफी ज़्यादा कम और काफी ज़्यादा सकती साली होने से, इंडियान डिफेंस एक्सपोर्ट में काफी इजापा देखने को मिल सकता है, तो गाइस यह था इंडिया का खुद का बन झाल झाल